Hello and welcome to Takeoff India आकरकार वर्ल्ड में इंटरनेट उसर्स कितने हैं और ये टॉपिक इतना पढ़ना महतपूर क्यों है और ये अमारे जीवन पे कैसे प्रवाव डालेगा इन्ही कुछ महतपूर प्रशनों के उपर आज में चर्चा करूँगा जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो इस पूरी स्टूरी की शुरुवात 2000 से हुई थी 2000 में इंटरनेट यूजर्स और अराउंड वर्ल्ड वर लेस देन 10% अव ड़ टोटल गलोबल पोपुलेशन विश्व की टोटल जनसंख्या में से लगबक 10 प्रतीशत से कम लोग इंटरनेट को यूजर्स करते थे यदि वर्तमान स्टिती की बात करें ये ग्राफ लगातार बढ़ता चला जा रहा है और अभी की स्टिती में 47% वर्ल्ड की पोपुलेशन जो की 350 करोड की आसपा से 350 करोड 350 करोड of the people are currently using इंटरनेट 350 करोड जो की 2000 में केवल 7-8% थी वो 40% तक बढ़के 355 करोड तक पोच गई है ऐसा माना जा रहा है ऐसे प्रोजेक्शन से की वर्ल्ड के टोटल इंटरनेट यूजर्स 2025 तक ज़्यादा दूर की बात नहीं कर रहा लगबग 80% हो जाएंगे इसका मतलब यह है कि 2000 में जो इंटरनेट यूजर्स थी जो की 7-8% है 2018 में लगबग 47% है और 2025 तक लगबग 80% हो जाएंगे इंटरनेट के वर्ल्ड में यूजर्स बढ़ते चले जा रहे which will result into the formation of more and more data इससे data और भी बढ़ता चले जाएगा और इससे और भी ज़्यादा data mining, data harvesting, data processing का इसको बढ़ता चले जाएगा यह कुछ जटल शब्द में ने आपके सामने बोल दिये है इनके बारे में भी हम आने वाले समय में चर्चा करेंगे तो internet users world में जितने भी है इनसे और ज़्यादा data एकत्रित होता चला जा रहा है और ज़्यादा data formation होता चला जा रहा है 80% 2025 में world की total population internet को use करेगी which will result into the more and more formation of data और जो की जितने भी ऐसे आज technological driven enterprises है technological driven business model है उनको और motivate करता रहेगा services वो देते रहें उसके बदले में वो आपसे data लेते रहें जैसे की Facebook अब ये इतना गंबीर इसलिए है recent में Cambridge Analytica Facebook scandal जब से viral हुआ है जब से इसके बारे में जानकारी मिली है सबसे बड़े प्रशनी होटते हैं कि क्या हर देश को हर सोसाइटी को यब एहम मोका आ चुका है जब data protection कालू लाने चाहिए data को protection करने के लिए regulation नियंतर लाना चाहिए क्योंकि वर्ल में जिस तीजी से जिस speed से internet users बढ़ रहें है data बढ़ रहा है enterprises का आखिरकार business model ही यही है revenue model ही यही है processing करके उससे कुछ pattern निकालके उनको कुछ specific advertisement दिखाना उनको कुछ specific political views दिखाना तो आखिरकार यह जब से camera generator का Facebook scandal सामने है यह issue बहुत ज़्यादा important है विस्तार में चर्चा हमने इसमें पूरे अपने premium course take of India के एक lecture में की है जिसमें हमने पूरी की पूरी चीजों को बारी की सेध्यन करने की कोशिश की है याद रखियेगा facebook के internet facebook के भारत में सबसे जढ़ा users है पूरी world में सबसे ज़ढ़ा facebook use भारत में होता है और भारत उन देशों में से है जो की सबसे ज़ढ़ा internet users जिस देश में है चीन और भारत ऐसे देश हैं जहां पे इंटरनेट यूजर बड़े सारे हैं करेंटली लगबग 40 करोड ओव दा इंडियास पोपुलेशन इस ओन इंटरनेट तो मतलब ज्यादा से ज्यादा डाटा अब इस डाटा की उपर हम किस प्रकार से रेगुलेशन ल दाटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन बहुत बड़ी भूमी का निवाएगा क्योंकि इंटरनेट यूजर के साथ साथ डाटा बढ़ता चला जा रहा है बिजनिस मॉडल ही वही है so that's why this topic is very important because the internet users all around the world are growing which will result into the formation of data and which will always motivate the companies to structure to deep structure their revenue model using processing and harvesting data that's it Jai Hind so that's it so so so